Hello guys, this is R K Rao, English trainer and director, RK Campus, Alwar. So students, आज हमारा टॉपिक है वोकैबुलरी का। देखिए, मैं एक बात आपको बताने जा रहा हूँ। यदि आप इंग्लिश बोलना चाहते हैं, if you wanted to speak English, so vocabulary जो है दिस इज मस्ट। आप अपनी वोकैबुलरी जो है इसका इंप्रूव कीजिएगा। यदि आपके पास शब्द नहीं है, भाई आप किसी से अपना इंट्रोडक्शन करवा रहे हैं और कह रहे हैं कि रमेश जो है वो घर जमाई है। अब घर जमाई की आपके पास शब्द नहीं है, वो कब नहीं है, तो आप इंग्लिश कैसे बोल सकते हैं? तो इसके लिए एक सरल सा तरीका है कि हम अपनी वोकैबुलरी जो है उसका ज़्यादा से ज़्यादा इंप्रूव करें। सो, हमारा जो स्पोकन का कोर्स है ये हम लिखते हैं जादुई विधि से अंग्रेजी बोलना सीखें। तो कोई ये जादू नहीं है, this is not a magic, ये एक सरल तरीका है, इजी वे है टू टीच, पढ़ाने का। मैंने बताया कि मैं कोशिश करूंगा, I will try my best to make my teachings interesting, कि जो भी मैं पढ़ाऊं वो रुचिकर बनाऊं। I will try my best. So आज हमारा टॉपिक है वोकैबुलरी पार्ट वन। इसमें हम vocabulary part one part one topic का नाम है रिलेशन। रिलेशन। आज हम बात करेंगे रिलेशन के ऊपर और मैं कोशिश करूंगा एक अच्छे ढंग से आपको ये टॉपिक करवाने की। रिलेशन क्या होता है, मामा की इंग्लिश क्या होती है, घर जमाई की इंग्लिश क्या होती है, समधन की इंग्लिश क्या होती है, हाँ? बिचौलिया जो शादी करवाता है उसकी इंग्लिश क्या होती है, हैं? सगा भाई होती है उसकी इंग्लिश क्या होती है, खानदान की इंग्लिश क्या होती है, बुआ की इंग्लिश में क्या बोलेंगे, फूफा को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, बुआ का बेटा है उसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे। तो ये कंप्लीट रिलेशन जो है उसकी आपको वोकअप कराऊंगा मैं आज। रिलेशंस मीन्स संबंध।
संबंध, हमारे रिलेशंस जो होते हैं उसकी आपको कराएँगे आज इंग्लिश। तो इसको एक डायग्राम के माध्यम से हम करेंगे। अभी देखिए ये डायग्राम है, यहाँ पे हम मानते हैं कि एक हमारा स्टूडेंट है, उसका नाम है दिनेश। दिनेश, यहाँ पे एक दिनेश नाम का बच्चा है। अब उसके रिलेशंस के बारे में हम लोग बातें करेंगे। रिलेशन दो तरह से होता है। एक रिलेशन होता है मां की तरफ से, एक रिलेशन होता है एक बच्चा जो होता है उसकी मां जो है उसकी तरफ से रिलेशन होता है, और एक रिलेशन होता है पिता की तरफ से। दो प्रकार के रिलेशन होते हैं। उसके बाद में शादी हो जाती है तो दूसरा लेसन स्टार्ट हो जाता है हमारा। बच्चे की शादी हो गई ना, दिनेश की मान लीजिए शादी हो गई, तो इसके रिलेशन ससुराल की तरफ से अलग हो जाएँगे। तो माँ के रिश्ते जो होते हैं उनको हम मैटरनल के नाम से करते हैं। दिस इज मैटरनल। मैटरनल के नाम से जो भी हमारे माँ के रिश्ते हैं उनको मैटरनल के नाम से संबोधित करेंगे। पिता की तरफ के रिश्ते जो होते हैं उनको पैटर्नल के नाम से करेंगे। अब हमारे पास दो तरह के रिश्ते आ गए, एक तो मां की तरफ के रिश्ते, एक पिता की तरफ के रिश्ते। अब दिनेश की मां जो है उसका यहां पे मायका है, मायका।
मायका को आप पीहर भी कह सकते हैं, पीहर, पीहर। ये दिनेश की मां का है, दिनेश की मां का गांव जहां उसका जन्म हुआ था, जहां उसके माता पिता हैं, वो उसका मायका है, उसका पीहर है। तो पीहर की इंग्लिश हमने बताया, मां के रिश्ते जो होते हैं, मां के रिश्ते जो होते हैं उनको मैटरनल के नाम से हम लोग बोलेंगे। This is maternal, maternal home, maternal home, पीहर या मायका भी कहते हैं। आप कोई आपसे पूछे, दिनेश से कोई आकर पूछे कि भी तुम्हारी मां कहाँ है, तो बोलेगा she is at her maternal home. अब उसको ये नहीं मालूम कि भाई पीहर या मायके की इंग्लिश क्या होती है, तो वो इंग्लिश नहीं बोल सकता। सो, आप अपना वोकैबुलरी जो है ज्यादा से ज्यादा डेवलप कीजिएगा। उसके बाद में हम लोग देखते हैं मां की तरफ के रिश्ते में आता है हमारा मामा। मामा, अब मामा को इंग्लिश में हम लोग क्या बोलेंगे? हमने बताया मां के रिश्ते जो होते हैं उनको हम मैटरनल के नाम से बोलेंगे। This is maternal uncle, maternal uncle. उसके बाद में आते हैं आपकी मामा की वाइफ क्या लगी आपकी? मामी लगी, मामी। अब मामी क्या होगी आपकी? मैटरनल। मैंने बोला ना कि मां की तरफ के रिश्ते हम लोग मैटरनल के नाम से बोलेंगे, मैटरनल आंट, मैटरनल आंट। उसके बाद में आ गया मामा का लड़का। मामा का लड़का जो है वो आपका क्या लगा? भाई लगा। भाई भाई भी कई प्रकार के होते हैं ना, एक आपका सगा भाई है, सगा को इंग्लिश बोलते हैं, आ, इन ब्लड, एक आपका सगा भाई है, एक आपके मामा का लड़का जो है वो भी आपका भाई लगा, एक आपकी बुआ का लड़का है वो भी आपका भाई लगा। तो हम इनको ब्रदर नहीं बोलेंगे। तो मामा का लड़का, मैंने बताया कि मामा की तरफ से मां की तरफ के रिश्ते जो भी हैं उनको मैटरनल के नाम से करेंगे हम लोग, पुकारेंगे। So this is maternal brother, मैटरनल ब्रदर। उसके बाद में आता है मामा की लड़की, मामा की लड़की आपकी बहन लगी, तो this is maternal sister, maternal sister. उसके बाद में क्या आता है कि आपके मामा का लड़का जो है उसका लड़का, यानी कि मामा के, मामा के लड़के का लड़का, यानी मामा का पोता, आपके मामा का पोता मतलब आपके मामा के लड़के का लड़का आपका बेटा लगा, तो उसको आप बोलोगे मैटरनल सन। और आपके मामा, मामा की पोती जो है, यानी कि आपके मामा का लड़का जो है उसकी बेटी आपकी क्या लगी, बेटी लगी आपकी, तो उसको आप बोलोगे मैटरनल डॉटर, मैटरनल डॉटर। उसके बाद में आते हैं भाई आपके नाना और नानी। अब नाना को english में क्या बोलेंगे? नाना को english में बोलेंगे this is maternal grandfather, maternal grandfather. उसके बाद में आती है नानी। नानी को english में हम लोग बोलेंगे maternal grandmother, maternal grandmother. ये तो आपकी मां के रिश्ते हो गए। उसके बाद में चलते हैं, एक आपका आता है मौसी। मौसी, मौसी भी कई तरह की होती है हमारे हिंदू समाज में। आपकी मां की बहन, आपकी मां की बहन, उसको हम लोग बोलेंगे मैटरनल मदर। और उसके बाद में मौसा, यानी कि आपकी मौसी का हस्बैंड जो है वो आपका मौसा लगा, यानी कि आपकी मदर जो है ना, माँ जो है उसके जीजा जी आपके क्या लगे? मैटरनल फादर, मैटरनल फादर। तो ये आपकी माँ की तरफ के रिश्ते थे। उसके बाद में आते हैं हम लोग पिता की तरफ के रिश्ते। पिता की तरफ के रिश्ते जो होते हैं उनमें सबसे पहले आता है बुआ। बुआ, बुआ को हम लोग इंग्लिश में बोलेंगे, मैंने बताया पिता की तरफ के रिश्ते जो होते हैं उनको पैटर्नल के नाम से हम लोग बुलाते हैं। This is paternal aunt, paternal aunt. उसके बाद में आपकी बुआ का हस्बैंड जो है वो आपका फूफा लगा। मैंने बताया पिता की तरफ के रिश्ते सारे पैटर्नल के नाम से बोले जाते हैं। This is paternal uncle, paternal uncle. अब आपकी बुआ का लड़का, बुआ का लड़का आपका क्या लगा? आपका भाई लगा। भाई यहां पे भी था मामा का लड़का, लेकिन इसको मैटरनल ब्रदर बोलेंगे और इसको हम बोलेंगे this is paternal brother, paternal brother. उसके बाद में आता है जो बुआ की लड़की जो है वो आपकी क्या लगी? बहन लगी। तो उसको आप इंग्लिश में बोलोगे पैटर्नल सिस्टर, पैटर्नल सिस्टर। उसके बाद में आते हैं आपकी बुआ का लड़का जो है उसकी लड़-, उसका लड़का आपका क्या लगा? यानी कि बुआ का पोता, बुआ का पोता आपका बेटा लगा, तो उसको बोलेंगे पैटर्नल सन, उसको बोलेंगे पैटर्नल सन। उसके बाद में आती है बुआ की पोती, वो आपकी क्या लगी? बेटी लगी। तो उसको आप बोलोगे पैटर्नल डॉटर, पैटर्नल डॉटर। उसके बाद में आता है आपकी बुआ जो है का ससुर, आपकी बुआ का ससुर जो है वो आपका मौसा लगा, जो भी आप हिंदी में बोलते हैं, लेकिन आप उसको इंग्लिश में बोलोगे पैटर्नल ग्रैंड फादर। उसके बाद में आती है आपकी बुआ की सास, आपकी मौसी लगी जो भी लगी, उसको आप इंग्लिश में बोलोगे paternal grand mother, paternal grand mother. ये तो आपकी बुआ की तरफ के रिश्ते हो गए। उसके बाद में हमारे चलते हैं रिश्ते पिता की तरफ से। आपका चाचा जो होता है, आपके पिताजी का भाई, उसको अंकल बोलते हैं, अंकल। चाची जो होती है उसको आंट बोलते हैं, आंटी भी आप कह सकते हैं। भाई ब्रदर, सिस्टर बहन, सिस्टर बहन, ये हमारे रिश्ते हैं, ठीक है। ताऊ ताई, ताऊ को इंग्लिश में बोलते हैं this is great uncle, ताई this is great aunt, great aunt, ये हमारे रिश्ते हैं। ग्रैंडफादर दादा, ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर दादी, ओके। इसके बाद चलते हैं, इसको हम लोग आगे लेते हैं।
अब ये तो माँ के रिश्ते थे हमारे। अब हम लोग चलते हैं कुछ दिनेश जो था इसकी ससुराल की तरफ चलते हैं। ससुराल को इंग्लिश में बोलते हैं इन लॉज, इन लॉज, ससुराल। एक किसी की शादी हो गई है और उसके साले नहीं है, ब्रदर इन लॉ नहीं है, तो वो घर जमाई रहता है। घर जमाई को इंग्लिश में बोलते हैं heir in law, heir in law, घर जमाई, घर जमाई। तो ससुराल में हमारे रिश्ते आते हैं। सबसे पहले आता है हमारी सास का। सास को इंग्लिश में बोलेंगे मदर इन लॉ। उसके बाद में आता है ससुर, फादर इन लॉ। उसके बाद में आता है साला, ब्रदर इन लॉ। उसके बाद में आती है साली, सिस्टर इन लॉ, साली। उसके बाद में आता है जमाई। जमाई को इंग्लिश में बोलते हैं son in law, son in law. थोड़े और रह गए आपके रिश्ते, चलो मैं यहीं पे कर देता हूं। एक हमारा होता है सगा, जैसे ये मेरा सगा भाई है, तो सगा जो है उसको इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं? सगा इन ब्लड, एक होता है सौतेला, सौतेला, सौतेला को इंग्लिश में बोलते हैं स्टेप। जैसे सौतेली माँ स्टेप मदर, सौतेला पिता स्टेप फादर, सौतेली बहन स्टेप सिस्टर, सौतेला भाई स्टेप ब्रदर, ठीक है ना, सौतेला बेटा स्टेप सन, सौतेली बेटी स्टेप डॉटर, ये हमारे सौतेले रिश्ते होते हैं। उसके बाद में होता है खानदान। भाई हम कहते हैं ना भाई ये अच्छे खानदान का लड़का नहीं है, ब्रीड, खानदान को बोलते हैं ब्रीड, ब्रीड। उसके बाद में एक होता है बिचौलिया, जो शादी ब्याह करवाता है ना, बिचौलिया। भाई किसी की शादी ब्याह कराता है ना, बीच में एक आदमी होता है उसको बिचौलिया बोलते हैं हिंदी के अंदर, ठीक है ना। तो बिचौलिए की इंग्लिश होगी और रिलेशन मेकर। सो आज ही हमारा टॉपिक था रिलेशन के ऊपर। मैं कोशिश करूंगा, I will try my best कि मैं जो भी मेरी वोकैबुलरी के टॉपिक्स जो हैं वो आपको एक इंटरेस्टिंग वे में बना के दूं। अभी हमारा वोकब का पार्ट वन है, इस वोकब के पार्ट वन का जो भी वीडियो है ये आपको इंग्लिश स्पोकन का जो कोर्स जो है उसके पीडीएफ में आपको मिलेगा ही, ठीक है। So okay, thanks for watching.